हेलो फ्रेंड, नीटिंग डिज़ाइन में ये देखिए प्यारा सा मल्टी कलर डिज़ाइन, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन है, जिसे मैंने तीन रंगों से बनाया है। बहुत ही प्यारी और आसान सी डिज़ाइन, इसे आप किसी भी स्वेटर में, जैकेट पे, कार्डिगन पे बना सकते हैं। जेंट्स स्वेटर पे भी बनाइए तो भी बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी हमारी डिज़ाइन बन के आएगी। तो आज की वीडियो में हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस कलरफुल डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें टेन टेन के मल्टीपल फंदे चाहिए, प्लस वन कर देंगे तो ये डिज़ाइन बिल्कुल सेट हो जाएगी। और यहाँ पे मैंने टेन के multiple fifty plus one, fifty one फंदों में मैं ये डिज़ाइन आपको बना करके दिखाती हूँ। तो आइए देखते हैं इसकी फ़र्स्ट रो। तो फ़र्स्ट रो में सबसे पहले हमारा जो बेस कलर जिससे बॉर्डर बनाया है, ये ब्लैक कलर, ये one two three four five फंदे हमारे ये ब्लैक के हो गए। और अब यहाँ पे हमारा वाइट कलर आएगा, तो वन हम वाइट से करेंगे और इसके बाद अब ब्लैक कलर से one two three four five six seven eight nine फंदे ब्लैक और वन हमारा वाइट। अब यहाँ से वन वाइट नाइन ब्लैक पूरी रो में हम बार बार रिपीट करेंगे। देखिए one two three four five six seven eight nine हमारे ब्लैक और वन हम वाइट से करेंगे। तो हम बनाकर दिखाते हैं। और ये देखिए वन वाइट नाइन ब्लैक करते आएंगे तो लास्ट में वन वाइट के बाद सिर्फ फाइव फंदे ही हमारे ब्लैक के रहेंगे। स्टार्टिंग में भी फाइव ब्लैक है और लास्ट में भी। अब रो टू में ही इस वाइट के दोनों साइड के एक एक ब्लैक फंदे हमारे वाइट होंगे हर जगह। तो मैं आपको रो टू बना करके दिखाती हूँ। तो रो टू में सबसे पहले हमारा ब्लैक कलर आएगा, ये वन टू थ्री फोर हमारे ब्लैक से। अब इस ब्लैक को हम वाइट से बनाएंगे। तो वन टू थ्री फंदे white, one two three four five six seven हमारे ब्लैक से। अब हम थ्री फंदे वाइट सेवन ब्लैक पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये देखिए वाइट दोनों साइड हमारे वाइट हो जाएंगे। ये वन टू थ्री फंदे वाइट और सेवन ब्लैक। तो थ्री वाइट सेवन ब्लैक पूरी रो बना करके फिर हम आपको दिखाते हैं।
ये देखिए, इस वाइट के पहले वाले ब्लैक फंदे को ही हम वाइट कर रहे हैं। ये वन हो रहा है, ये टू और एक थ्री। और ये देखिए, जब हम रो की लास्ट में आएँगे तो सिर्फ फोर फंदे ही हमारे ब्लैक के रहेंगे। और अब हम सीधी तरफ आ जाएंगे रो नंबर थ्री। तो इस तरह से देखिए हर बार दोनों साइड एक एक फंदे हमारे वाइट के बढ़ते जाएंगे और ब्लैक वाले दोनों साइड एक एक फंदे कम होते जाएंगे। तो ये हमारी देखिए रो नंबर थ्री। और इसमें भी ये वन टू शुरू के थ्री फंदे हमारे ब्लैक के हो गए। अब हमारा वाइट कलर से one two three four five हमारे वाइट से, one two three four five फंदे ब्लैक। अब यहाँ से हम फाइव फंदे वाइट, फाइव फंदे ब्लैक पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये one two three four five white हो गए। अब फाइव फंदे ब्लैक के। तो इसी तरह फाइव वाइट और फाइव ब्लैक बनाकर बताते हैं। ये देखिए, जब इन्हीं फंदों को रिपीट करते आएंगे तो लास्ट के थ्री फंदे हमारे ब्लैक कलर से रहेंगे। ये देखिए, रो फोर में सबसे पहले वन टू फंदे हमारे ब्लैक के रहेंगे और इसके बाद one two three four five six seven फंदे वाइट। अब हमारे पास यहाँ वन टू थ्री फंदे ब्लैक के रहेंगे। तो स्टार्टिंग में सिर्फ दो फंदे हमारे ब्लैक करेंगे, उसके बाद सेवन फंदे वाइट, थ्री ब्लैक हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करके दिखाते हैं। ये one two three four five six seven हमारे वाइट और थ्री फंदे ब्लैक। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएंगे। ये देखिए, seven white three black, seven white three black करते आएंगे तो लास्ट में सिर्फ ये वन टू फंदे ही हमारे ब्लैक कलर से रहेंगे। ये हमारी रो फाइव है जिसमें वन हम ब्लैक से करेंगे और अब हमारा white. One two three four five six seven eight और एक नाइन। अब हम वन ब्लैक नाइन फंदे वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। ये बीच वाला वन हमारा ब्लैक हो जाएगा और one two three four five six, seven, eight, nine फंदे वाइट और फिर वन हमारा ब्लैक से। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएंगे। देखिए, जब इन्हीं फंदों को रिपीट करते आए हैं तो लास्ट में वन हमारा ब्लैक जो एक्स्ट्रा है वो ब्लैक कलर से रहेगा। अब फिर हम बैक साइड पे आ जाएंगे रो नंबर सिक्स। अब यहाँ पे हमारा ब्लैक की जगह रेड कलर आ जाएगा। तो इस ब्लैक को अब हम वन रेड करेंगे। ये देखिए, वन हमारा रेड रहेगा और इस वाइट फंदे को हमें वाइट कलर से ही बनाना है। ये one, two, three, four, five, six, seven, eight और एक नाइन। तो वन रेड नाइन वाइट पूरी रो बनेगी। ये जहाँ जहाँ हमारे ब्लैक फंदे हैं उसे ही हमें रेड कलर से बनाना है। वन हमारा रेड और यहाँ पे नाइन फंदे वाइट के। ये one, two, three, four, five, six, seven, eight और एक नाइन। फिर यहाँ वन ब्लैक को हम वन रेड करेंगे। और ये देखिए, one red nine white, one red nine white करते आए हैं तो लास्ट वाला वन हमारा रेड कलर से है। और ये देखिए, अब हम रो नंबर सेवन पे आ गए हैं। अब यहाँ से हमारे रेड के फंदे कम होंगे और वाइट के हर बार दो दो फंदे बढ़ेंगे। तो कैसे बढ़ेंगे ये देखिए। तो अब शुरू में हमारा रेड है तो इसे हम रेड ही बनाएंगे। तो वन टू हमारे रेड से हो जाएंगे। अब वाइट कलर से one, two, three, four, five, six, seven फंदे वाइट और रेड कलर से वन, टू, थ्री हमारे रेड। अब हम सेवन वाइट थ्री रेड पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये one, two, three, four, five, six, seven हमारे वाइट से और थ्री फंदे रेड। तो ये देखिए, अब इसी तरह से ये पूरी रो हमारी बनेगी। ये देखिए, जब मैं इन्हीं फंदों को रिपीट करते आई हूँ तो लास्ट वाले दो फंदे हमारे रेड कलर से रहेंगे। और ये हमारी रो एट है बैक साइड से, जिसमें वन, टू, थ्री फंदे रेड के और अब हमारा वाइट आएगा। One, two, three, फोर, फाइव फंदे वाइट और फाइव फंदे रेड के होंगे। वन, टू, थ्री, फोर और एक फाइव। तो स्टार्टिंग में सिर्फ थ्री फंदे हैं, उसके बाद फाइव फंदे वाइट, फाइव फंदे रेड हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए एक बार और रिपीट करते हैं। ये one, two, three, four, five फंदे वाइट और one, two, three, four, five हमारे रेड के। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए अब पूरी रो को बनाना है। ये देखिए जब इन्हीं फंदों को रिपीट करते हैं तो लास्ट में ये वन, टू, थ्री फंदे ही हमारे रेड के रहेंगे। और देखिए रो नाइन में ये वन, टू, थ्री, फोर हमारे रेड कलर से हो गए। अब वाइट से वन, टू, थ्री फंदे white, one, two, three, four, five, six, seven हमारे रेड से हो जाएंगे। अब हम थ्री फंदे वाइट, सेवन रेड पूरी रो में रिपीट करेंगे। वन, टू, थ्री फंदे वाइट और seven red. One, two, three, four, five, six और एक सेवन। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। और ये देखिए जब रो के लास्ट में आएंगे तो ये वन, टू, थ्री, फोर हमारे रेड से हो जाएंगे। और ये हमारी रो टेन है जिसमें रेड कलर से वन, टू, थ्री, फोर, फाइव हमारे रेड से हो जाएंगे और वन बीच वाला हमारा वाइट रहेगा। और इसके साथ ही इस ब्लैक वाले धागे को भी हम अपने साथ इस तरह से लेते चलेंगे। अब हमारा वन वाइट के बाद one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine फंदे रेड और वन हम बीच वाले वाइट को वाइट से करेंगे। और इस ब्लैक वाले धागे को भी इस तरह से ले लिया। अब फिर नाइन फंदे रेड के। तो इस तरह से वन वाइट नाइन रेड हम पूरी रो बनाएंगे। और ये देखिए ये तीन वाइट के बीच वाला ही वन हमारा वाइट कलर से बन रहा है।
और ये देखिए, वन वाइट नाइन रेड करते हुए आएँगे तो लास्ट में ये one, two, three, four, five five फंदे ही हमारे रेड के रहेंगे। और ये देखिए, रो टेन तक हमारी ये डिज़ाइन बन गई। अब हमें फिर रो वन से लेकर रो टेन तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करना है पूरे sweater में। तो ये देखिए, अब यहाँ पे हमारा बस कलर चेंज हो जाएगा। जैसे नीचे यहाँ बेस हमारा ब्लैक था और यहाँ पे हमारा रेड हो गया है। तो अब इस ब्लैक की जगह अब हम रेड कलर से ही बनाएंगे। तो रो वन हम बनाकर भी दिखा देते हैं। ये one, two, three, four, five फंदे रेड करेंगे और जो ये वाइट है इसे अब हम ब्लैक कर देंगे। तो वन हमारा ब्लैक और फिर रेड कलर आ जाएगा और रेड कलर से फिर हमारे नाइन फंदे बनेंगे। ये one, two, three, four, five, six, seven, eight और एक नाइन और यहाँ पे वन हमारा ब्लैक हो जाएगा। तो हम पूरी रो बना करके और फिर आपको दिखाते हैं। देखिए, इस पूरी रो को मैंने कंप्लीट कर लिया है। तो लास्ट में फिर फाइव फंदे रेड के हो गए। तो जैसे मैं रो वन से रो टेन तक बनाया है और रो वन फिर मैंने बना लिया है, फिर यहाँ से बार बार हमारा रो वन से लेकर रो टेन तक की डिज़ाइन को रिपीट करेंगे और सिर्फ हमारा कलर चेंज होता रहेगा। तो पूरी डिज़ाइन बनने पे देखिए हमारी इस तरह से बन के आएगी। ये देखिए, इसी टेन रो की डिज़ाइन को जब मैंने बार बार रिपीट किया है तो कितनी खूबसूरत और प्यारी सी हमारी डिज़ाइन बन के आई है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.